गुद मॉर्लिंग स्टूदेंट टूदेए वी डिसकस अबाउट एडवांटेज ओप टिसू कलच्छर एडवांटेज क्या होता है टिसू कलचर का आज हम डिसकस करेंगे एडवांटेज आप टिसू कलचर ठीक है टिस्सू कल्चर के क्या एडवांटेज होते हैं ठीक है ना सबसे पहला टिस्सू कल्चर का जो एडवांटेज होता है ये टिस्सू कल्चर इज ए वेरी फास्ट टेकनीक ये बहुत ही तेज टेकनीक होती है जिससे हम थाउजेंट प्लांट्स को हम क्या कर सकते हैं प् कुछी सप्ता एकुम समय लगता है श्रुमाइब किONA स्वेंट आप इसमाल इवाउंट अपप ब्लांटेश्ल लेकर हम इसको इसको MKS कर सकते हैं ड्योड़म छासक ब्लांट को सबसे पहले इसका क्या एड्वानटेज होता है कि सु डिजीज फ्री होते हैं ठीक है ना यह फास्ट टेकनिक है सबसे पहला एडवांटेज है इट इस इट इज फास्ट टेकनिक क्या यह फास्ट टेकनिक है इझे भास्ट टेकनिक होती है दूसरा है कि इससे कि हम डिजीज फ्र्ी प्लांट प्राप्त कर सकते हैं कैसे यानी हम जो हंच इस। हम इससे हम क्या मलेगा डिजीज फ्री ब्लांट कि इससे हम डिजीज फ्री प्लांट को क्या कर सकते हैं प्रोड्यूज कर सकते हैं दूसरा टिचू कल कल्चर का एडवांटेज होता है कि टिशू कल्चर कैन ग्रोव प्लांट राउंड यह यानि एक साल में हम कई बार टिशू कल्चर के दारा प्लांट को क्या कर सकते हैं ग्रोव करा सकते हैं इसमें इस्पेस कम लगता है ठीक है तो यह सारे जो टेकनिक हैं यह एडवांटेज के अंतरकर आती हैं आज हम डिसकस करेंगे इसके बाद इसके अलामा अलग टाफिक पे डू आर्गिनिजम क्रिएट इग्जैक्ट कॉपी आप देमसेल्फ इन एकस्वाल रिपोडक्शन यानि किस प्रकार से इंडिविडिवाल्स जो हैं किस प्रकार से कोई भी इंडिविडिवाल्स एक आइडेंटिकल कॉपी को कर लेता है इसेक्श्वाल रिपोडक्शन में यानि हमें कह सकते हैं यहां पे आपका जो आज का टॉपिक होगा, डू आर्गिनिजम, डू आर्गिनिजम, क्रियेट, क्रियेट, एक्जैक्ट कापी, एक्जैक्ट कापी, कापी आफ देमसेल्प, किस प्रकार से, कोई भी आर्गिनिजम, अपनी एक्जैक्ट कापी, को डेवलप करता है, बाई एसेक्शूल रिप्रोडक्शन, कि तुरू, कोई भी आर्गिनिजम, अपनी इक्जैक्ट कापी को, किस प्रकार से डिवल dunno कर सकता है तो हम जानते हैं कि जो जनेटिक मैटिरियल्स होते है ठीकर ओ जनेटिक इनफार्मेशन को कैरी करते हैं पैरेंट से Uposition किसमे करते हैं यानि किसी भी इनदीबिदीविट्ग जो character होते हैं वो determined होते हैं कि say उसके genetic material से और genetic materials क्या होता है DNA होता है कोई भी organism होगा तो उसका reproduction के समय वो अपने parent के genetic material का किस परकաर से copy करते हैं तो हमें कह सकते हैं the material which carry genetic information from the parent to the office spring is DNA जो materials होता है किसी parent से उसके office spring में exact उसके जैसे individuals को farm करने में वह materials DNA कहलाता यानि deoxy ribose nucleic acid होती है ठीक है तो the basis जो एसेक्सवल reproduction का जो basis होता है तो वह mitosis division पर निर्भर करता है mitosis division का मतलब कि अपने जैसे ही प्रोजनी को यानि टू एन cells है तो टू एन सेल्स को ही यह बनाएगी तो हमें कह सकते हैं कि जो उसका genetic basis होता है यह sexual reproduction का वो क्या होता है mitosis division तो हमें कह सकते हैं genetic basis of asexual reproduction is mitosis माइटोसिस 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 इसको हम माइटोसिस कहेंगे ठीक है न और जो genetic information convey करता है वो किस रूप में होता है the genetic information यहां पर हम कह सकते हैं the genetic information information convey by parent to parent के दोरा asexual reproduction में genetic information by parent to dear of spring तो उसके parents या आफ इस्प्रिंग में जो जाते हैं वो किस के थूरू जाते हैं DNA DNA तो DNA का पूरा नाम होता है deoxy ribose nucleic acid तो DNA के फार्म में यह क्या कर सकते हैं copy करते हैं और यही genetic information को ले जाते हैं जिससे कोई भी individuals होगा वो similar kinds का होगा सबसे पहले अगर हम माल ले कि यह कोई cells है ध्यान दिजिएगा यहां समझने की बात है लाइक देट यह एक cells है यह क्या है एक cells है ठीक है और यह cells का nucleus है यह क्या है cells का nucleus cells का nucleus है ठीक है और इस nucleus में यह DNA है यह क्या है dna ठीक है तो अब इस DNA की copy होती है जिसके वजह से इंडिविडिवल एक्जैक्ट और सेम होते हैं to their parent अपने parent की एकदम copy होते हैं तो यहां पर होता क्या है यह DNA होता है और DNA replication के through DNA की copy होती है तो यह DNA की क्या होगी DNA copy बनेगी क्या बनेगी कापिंग तो यह DNA की यहां क्या होती है तो एक से दो DNA की कॉपी बन जाती है, ऐसे. इस प्रकार क्या हो गए? कि यह two molecules आप DNA हो गए. क्या हो गए? यहाँ पे हम कह सकते हैं, there is two molecules आप DNA. यह क्या हो गए? तो यहाँ सिंगल था, अब इसी की जब कॉपी बन गई, तो यह क्या हो गए? तो यह two molecules आप DNA हो गए, अब जैसे यह two molecules DNA हो जाते हैं, इसका nucleus divide हो जाता है बीच से. बीच से क्या होता है? Nucleus यहाँ से बीच से divide हो जाता है, और जैसे ही nucleus बीच से divide होता है, आगे हम देखेंगे. यह third step है, ऐसे. तो इस step में क्या होगा? nuclear division होगा, यहाँ हम दिख सकते हैं, nuclear division. तो यहाँ nuclear क्या होगा? division होगा, और nuclear जब division होगा, तो cells तो ऐसे ही होगी. ऐसे. तो cells का cytoplasmine कुछ इस प्रकार से होने लगता है, बीच में construct हो जाता है, ऐसे. ठीक है? अज़ो nuclear का division हो जाएगा, तो एक nucleus से दो nucleus बन जाते हैं, ऐसे. क्या होते हैं? एक nucleus से दो nucleus हो जाते हैं, तो यहाँ, जब यहाँ पर nucleus divide कर रहा है, तो इसको kairiokinesis कहते हैं, अज़ो nucleus divide करेगा, तो एक set DNA का यहाँ पर हो जाएगा. और दूसरा set क्या हो जाएगा? यहाँ पर चलाएगा. ऐसे. ठीक है? तो यह यहाँ पर चलाएगा, अब यहाँ nucleus divide हो गया, बाद में यह चल कर क्या होता है, कि यह पूरी cells यहाँ से divide होती है. पहले nucleus divide होता है, फिर क्या होता है? cells का division होता है, तो cells का जब division हो जाएगा, तो यह एक cells से दो cells का formation करती है. यह क्या की? एक cells से दो cells का क्या की? फार्मेशन की? ऐसे. अब एक cells से दो cells का formation की? और यह two daughter cells बनाएं, कितने बनाएं? टू डाटर cells डाटर cells यह two daughter cells का formation हो गया. अब यह दोनों daughter cells अपने parent cells, इसको हम parent cells कहेंगे. parent cell ठीक है? तो इस parent cell से, एक parent cell से सबसे पहले DNA की copy हुई और DNA की copy होने के बाद nucleus क्या किया? कि two भागों में या, दो भागों में क्या किया? डिवाइट किया और nuclear division से दो nucleus का formation हो गया यहां पर, और फिर cytoplasm से cell division हो गया, यहां यहां nuclear division होगा और यहां क्या होगा? यहां cell division हो गया और जिससे दो डार्टर सेल्स ओए और दोनों डार्टर सेल्स अपने parent cells के एकड़म आइडेंटिकल होते हैं, इस प्रकार से किसी भी आर्गेनिजम की exact copy बन जाती है और वो exact copy एक दूसरी के क्या होती है? एकड़म समान होती हैं और जो एकड़म समान होती ह ज़ल होगी तो उसी को हम कहेंगे आइडेंटीडिकल इन्डि विंडिवीडिवस एशुए एसमेरेखिए की ठूरू किया करते हैं। उनका फार्मिसान होता है तो इस लेकिन किछ वीक्षिन में ऐसा नहीं होता है क्यों कि ही इसमें जो DNA का जो जो मालिकूलस डिविजन होता है एक स्टेम में एक न कंडिसन में मैंम। मेल से आएगा और यह कंडिशन में यह फिमेल से आएगा तो यह दो अलग अलग इंडिविडिवल से मिलकर आते हैं और जिसकी वजह से यह दो क्रोमोसों के से मोता है तो यह दोनों आपस में बिलते हैं तो एक नया combination बनता है एक नया combination बनता है जिसके दूढर्व किसी भी इंडिविजूस में जो 2-1 condition होती है वह डियन्ये का स्ट्रक्श थोड़ा सा दोनों से बढता है टीयन्ड़र है कि जो ऑन हिस फिरिंग होती है ठोड़ा सा भासारी सद्राया जाता है पथस्कुर करेक्टर आ जाते हैं पीटा के करेक्टर फादर के आ जाते हैं कुछ मैटर्नल करेक्टर तो इस प्रकार से सेक्ष्वाल पोड़क्शन में एकdem सेम इग्जेक्ट कॉपी होते हैं और जिसके वज़े से यह इग्जेक्ट कापी होते हैं इसलिए इसेक्शुल रिप्रोडक्शन को क्लोन का नाम दिया गया ठीक है अब यह चीज होती है कि आप जिसे सेक्शुल रिप्रोडक्शन के थोड़ी ने थोड़ी सी भीनता आ जाती है उसकी बच्चे में तो यह वैरियेशन क्या होता है एक इंपॉर्टेंस हो करता है और वह इंपॉर्टेंस क्या होता है कि आगे चलकर फ्यूचर में प्रोजनी अपने आपको इन्वार्यमेंट में एड़ेस्ट करें और फिर इसके बार अपने इस प्रिशीज को कांटिन्यू करें और उसमें इंप्रूब बार बार होता रहता है तो यहां पे हमें कह सकते हैं कि यह टिस्व कल्चर भी आपको समझ में आया होगा है सेक्शुल रिपोड़क्शन भी और अब हम पढ़ेंग सेक्शुल रिपोड़क्शन इन फ्लावरिंग प्लांट यह आपका नेक्स्ट टॉपिक होगा और इस नेक्स्ट टॉपिक को सेक्शुल रिपोड़क्शन इन फ्लावरिंग प्लांट में जो होता है इसको हम नेक्स्ट क्लास में स्टेडी करेंगे और यह इसको नेक्स्ट हम next day यानि कल इसका discussion किया जाएगा कि what is sexual reproduction in flowering plant ठीक है तो इसमें आपका pollination भी आ जाएगा तो sexual reproduction in flowering plant के बाद हम animals में reproduction के बारे में पढ़ेंगे तब तक के लिए धन्यवाद